Welcome to my channel. ये देखिए, आज मैं फिर से डबल कलर का ये निटिंग डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के आल प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हो और इसके अलावा अगर गर्ल्स के लिए फ़्रॉक बनाना चाहते हो तो उसके ऊपर भी डाल सकते हो। और अगर आपको डबल कलर में बनाना है तो ये आप डबल कलर कलर में भी बना सकते हो। ये मल्टी कलर में भी ये डिज़ाइन बहुत सुंदर बन के आता है। तो आपने इसे बनाने के लिए जो फंदे डालने हैं वो इवन नंबर में फंदे डालने हैं जो टू से मल्टीप्लाई हो जाए। बैक साइड से ये कुछ ऐसा दिखता है। तो आज मैं इसी को बनाना सिखा रही हूँ। और आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मुझे मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको प्यारे प्यारे से सुंदर सुंदर से ऐसे डिज़ाइन सबसे पहले उनकी नोटिफिकेशन मिले। तो आज मैं इसी को बनाना सिखा रही हूँ। तो देखिए, इसे बनाने के लिए मैंने ये थोड़े कम फंदे डाल रखे हैं, छोटा सा बॉर्डर बना हुआ है। तो आपने बॉर्डर बना लेना है और एक सिलाई बुन लेनी है सीधी। उल्टी तरफ से आपने इस डिज़ाइन को डालना शुरू करना है। पहला फंदा आप स्लिप कर लीजिए, चाहे बुन लीजिए, दो फंदे और बुन लीजिए, ठीक है। तीन फंदे बुनने के बाद आपने अपना सेकेंडरी कलर लगाना है। तो मैं ये पिंक कलर लगा रही हूँ, इससे मैं दो फंदे उल्टे बुनूंगी और उसके बाद ये चार फंदे बुनूंगी। अब इस वाले धागे को आप यहाँ पे चाहे गांठ लगा लीजिए, चाहे फिर ऐसे साथ में ले लीजिए। चार फंदे उल्टे बुन देंगे। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद अब हमने दो फंदे पिंक कलर से बुनने हैं उल्टे। दो फंदे उल्टे बुनने के बाद चार फंदे प्राइमरी कलर से बुनने हैं, फिर से दो फंदे उल्टे बुनने हैं सेकेंडरी कलर से, ठीक है। लास्ट के तीन फंदे प्राइमरी कलर से बुनेंगे उल्टे। डिज़ाइन कीजिए, फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए सेकंड रो पर। सेकंड रो पर आपको जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही बुनने हैं। तीन फंदे सीधे, दो फंदे पिंक कलर से सीधे, चार फंदे प्राइमरी कलर से सीधे, दो फंदे पिंक कलर से सीधे बुनेंगे, चार फंदे प्राइमरी कलर से सीधे बुनेंगे, लास्ट में तीन फंदे प्राइमरी कलर से सीधे बुनेंगे। शुरू में भी हमने तीन फंदे बुने हैं सीधे और लास्ट में भी, ठीक है। अब देखिए ये थर्ड रो है।
अब हमने इसी धागे से बुनने हैं सारे फंदे। तो ध्यान से देखिए कैसे बुनने हैं। तीन फंदे बुन लेने के बाद जो पिंक कलर के फंदे हैं, इन्हें हमने डबल रैप करके बुनना है। ऐसे उल्टा बुनना है, दो बार धागा लपेट के ऐसे बुनना है। और ये जो चार फंदे हैं, इनके ऊपर हमने डबल रैप नहीं करना है, इन्हें हमने सिंगल ही बुनना है। ध्यान रहे, प्राइमरी कलर से ही बुनने हैं सारे फंदे, और जो पिंक कलर के फंदे हैं उन्हें हमने दो बार धागा लपेट के बुनना है। ध्यान से देखिए धागा कैसे लपेटना है, उल्टा नीडल ऐसे डाली, एक बार लपेटा, फिर से दो बार लपेटा, ठीक है, एक बार लपेटा, दो बार लपेटा। लास्ट के तीन फंदे उल्टे बुन देंगे। अब आ जाइए डिज़ाइन की ये लास्ट रो पर। लास्ट रो पर देखिए आपने क्या करना है, पहला फंदा हमने स्लिप कर लिया है। अब हमने ये जो फंदे हैं इस वाले फंदे को हमने खोल लेना है। खोल लेने के बाद ये वाले जो पहले दो फंदे हैं इन्हें हमने लेफ्ट साइड की नीडल पर ले लेना है। ऐसे लेने के बाद सारे फंदों को निकाल देना है। इस वाले फंदे को अब हमने नीडल पर डाल के ऐसे सीधा बुन देना है ऐसे। फिर हमने इन दो फंदों को, ये ट्विस्ट हो गए हमारे, तो इन्हें बाद में बुन लेना है। ये देखिए अब हमने इन फंदों को भी खोल लेना है। ये, ये वाले फंदे ऐसे तीनों को हमने ऐसे इस वाले नीडल पे लेके पीछे से अब इन दो फंदों को हमने इस तरफ लाना है, इन्हें भी हमने ट्विस्ट करवाना है। ये देखिए अब इन फंदों को, पीछे वाले फंदों को आगे ले आए। अब हमने इन फंदों को सीधा बुन देना है और इस वाले फंदे को भी सीधा बुन देंगे। तो ये देखिए हमारा डिज़ाइन बन गया है। अब फिर से देखिए इस वाले फंदे को, रैप किया हुआ फंदे को ऐसे खोल लेंगे, ठीक है। उसके बाद इन दो फंदों को इस वाले नीडल पर लेके इस वाले फंदे को हमने निकाल लेना है। चाहे तो आप ऐसे कर लीजिए, निकाल के बुन लीजिए, चाहे वैसे ही उठा लीजिए, दोनों ही तरीके से ये आपका सही बन जाएगा। इस वाले फंदे को अब ये निकलता नहीं है, इस घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नीडल के ऊपर से निकाल दोगे तो भी ये ऐसे ही रहेगा। तो इसे आप बाद में उठा के, पहले उठा के बुन लीजिए और बाद में ये जो फंदे हैं इन्हें पीछे लाना है तो इन्हें बाद में बुनेंगे। अब फिर से इसको हमने रैप कर लेना है, जैसे उतार दो, फिर हम इन दो फंदों को पहले बुन लेंगे ऐसे, और इस वाले फंदे को भी बुन लेंगे, और इस उतारे हुए फंदे को हमने ऐसे उठा के बाद में बुन लेना है, सीधा ही बुनना है, ध्यान रहे। ये देखिए अब फिर से देखिए इन फंदों को ऐसे नीडल पे ले लिया, इस वाले को जो रैप किया हो तो ऐसे खोल लिया, ठीक है। उसके बाद इन फंदों को हम नीडल पे ले लेंगे ऐसे, इस वाले फंदे को उठा के हम ऐसे डाल के फिर सीधा बुन लेंगे। इसके बाद ये दो फंदे सीधे बुन देंगे। ये देखिए अब फिर से चाहे तो ऐसे ले लीजिए, पीछे वाले फंदों को ऐसे पहले नीडल पे लेके ऐसे, और इस वाले फंदे को खोल के ऐसे ले ले लीजिए, ठीक है।
और इन फंदों को ऐसे नीडल पे लेके लेफ़्ट साइड की सीधा बुन दीजिए। और ये रैप किया हुआ फंदा इसको हमने बाद में बुनना है। लास्ट का फंदा भी हम सीधा बुन देंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गया है। ये हमारी लास्ट रो थी डिज़ाइन की। अब देखिए फिर से हमने डिज़ाइन की, चाहे तो आप ऐसे ही बुनते जाइए इसके ऊपर, जैसे मैंने ये बनाया है, नेक्स्ट फिर आप ऐसे इसके ऊपर ही डिज़ाइन डालते जाइए। अगर आपने जगह चेंज करनी है थोड़ा सा, जैसे ये तिरछा जा रहा है डिज़ाइन, ये देखिए ऐसे तिरछा जा रहा है ना, तो आपको अगर इस तरीके से बनाना है तो मैं बता देती हूँ। अगर आपको सीधा ही बनाना है डिज़ाइन के ऊपर डिज़ाइन, तो फिर ये आपका जैसे हमने ये डाला ही है सेम इससे ही ऐसे ही तीन फंदे ग्रीन कलर से बुन के, दो फंदे पिंक कलर के, फिर चार ग्रीन कलर के, फिर दो, ऐसे आपने ऊपर तक आपने इस डिज़ाइन को डालना। अगर आपने जगह चेंज करनी है तो मैं आपको बता देती हूँ थोड़ा सा कि जगह कैसे चेंज करनी है आपने। पहला फंदा हमने स्लिप कर लिया और ये दूसरा है जो अब हमने यहाँ पे ये दो फंदों पे नहीं बुनना है पिंक कलर से, खाली एक फंदे से बुनना है, क्योंकि हमारा डिज़ाइन ये इस तरफ को जाएगा। तो अब हमने नेक्स्ट चार फंदे उल्टे बुन देने हैं, ठीक है। अब बीच में हमने दो फंदे उल्टे बुनने हैं पिंक कलर के धागे से। अगर आपको डिज़ाइन तिरछा करना है तो आपको ऐसे बुनना है, नहीं करना है तो जैसे आप नीचे बुना ही है इसके डिज़ाइन के ऊपर डिज़ाइन डालते हुए आपने पूरा अपना डिज़ाइन कंप्लीट करना है, ठीक है। चार फंदे हमने ग्रीन कलर के धागे से बुने, दो फंदे पिंक कलर के और दो फंदे, चार फंदे ग्रीन कलर के। ये चार फंदे हो गए हमारे। ये लास्ट में एक पिंक कलर का, लास्ट में एक ही करना है हमने, और ये लास्ट वाला ग्रीन कलर के धागे से बुन देंगे। शुरू में हमें एक ही फंदे को करना है। अब ये सेकंड रो है डिज़ाइन की, तो जो फंदे जैसे आपको दिखाई दे रहे हैं वैसे ही बुनना है। उसके बाद अगली सिलाई में आपने पिंक वाले धागे के ऊपर प्राइमरी कलर से दो बार धागा लपेटना है, जैसे मैंने नीचे बताया ही है। इस तरफ और इस तरफ हमारा एक एक ही है, तो इनके ऊपर एक ही बार धागा, मतलब दो बार धागा लपेटना एक ही फंदे के ऊपर। उसके बाद फिर डिज़ाइन जैसे मैंने नीचे बताया ही है ऐसे ही आपने बुनना है। तो हमारा ये यहाँ इस तरफ को जाएगा अब डिज़ाइन, यहाँ एक फंदा, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ आपको इतना ये समझ आ गया होगा। तो अगर आपको मेरा ये आज का डिज़ाइन पसंद आया है, आपको अच्छा लगा है वीडियो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर किया करें, तो आपका ये डिज़ाइन ऐसे बन के आएगा। फिर भी अगर आपको अगर कुछ पूछना होगा तो आप मुझे instagram पर भी फॉलो कर सक-, पूछ सकते हो, या कमेंट में भी आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और मेरी instagram आईडी है knit K N I T knit one two nine, ठीक है। तो thank you.